नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंखना हुमियोपैथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका फिर से स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे बिली फराइटिस यानि कि जो आपके आइलेट्स होती है इसमें सूजन की बहुत से लोग होते हैं जिनको आप देखते होंगे उनकी आखों में सुबह शाम कभी कभी सूजन आ जाती है आइलेट्स पर पलकों पे कभी कभी शाम को आ जाती है और यहाँ सूजन आपको परिशान करती है हम आपको पताएंगे बीफलराइटिस को खतम करने की 10 कारगर होमियोपेटिक दवाएं जो आपको लाब देंगी सबसे पहले साथियों जान लेते हैं बीफलराइटिस होती क्या है यहाँ साथियों आपकी आईलिट की वहाँ कंडिशन होती है जिसमें आपकी आईलिट स्वेल कर जाती है उनमें सूजान आ जाती है आपकी पलकों में लाली महसूस होती है और आपको परशानी होती है तो इसका मेडिकल टर्म जो है वहाँ भीफलराइटिस है हम लोग इस वीडियो में इसी टर्म से इस मर्ज की चर्चा करेंगे इसके symptom साथियों, आपकी आखें लाल हो जाती हैं, आपकी आखों से पानी आने लगता है, आपकी आखों में पेन होने लगता है आपकी आखें clogged हो जाती हैं, चिपकी हो जाती हैं, उससे जो है थोड़ा बहुत पस या fluid का निकलना शुरू हो जाता है इस तरह तमाम सिम्टम्स होते हैं जो आपको beef arthritis के रूप में अपनी आखों की पलकों पर दिखते हैं इसके कारणों की बात कर लेते हैं साथियों तमाम कारण होते हैं आपकी आख की पलकों की सूजन के जिसमें मुक्ळ है कि आपकी oil glands block हो जाते हैं जब आपके oil glands eyelid के जो hairस होते हैं eyelashes इनको जो glands होते हिआं ब्लॉक हो जाते हैं और आपके eyelids में सूजना जाती इसके अलावा और तमाम कारण होते हैं में की कोई आपके माइट की अलर्जी हो जाना कोई अलर्जी हो जाना आख में किसी चीज से कभी चोट लग जाना इस तरह तमाम कारण होते हैं जो आपको बी फ्लराइटिस पैदा करते हैं हम आपको बताते हैं बी फ्लराइटिस को दूर करने की दसकारगर होमियोपेथिक द इतने साथियों सफर पर जिसको आपको बताते हैं, बीफ राराइटिस को दूर करने की दसकारगर होमियोपेथिक दबाए। साथियों नंबर एक दवा हुमियोपैथी में जो बीफ रराइटिस की आती है आपके पलकों की सूजन को ठीक करने की आती है वहाँ है यूफरेसिया अगर आपकी आखों की पलकों में सूजन है आखों में जलन हो रही है और आखों से पानी आ रहा है तो आप यूफरेसिया दवा 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बाल ले सकते हैं यहाँ दवा आपके आख की पलकों की सूजन को कम करने में मदद करेगी एक सिति साथियों आ सकती है आपकी आईलिट के सूजन के विशे में कि आपकी आईलिट में सूजन और साथ में बहुत पानी उससे आता हो तो अगर यहाँ सिति आप में हो तो इससे सिति से निपटने की इसको ठीक करने की हुमियोपैतियों बहुत कारगर दवा है रस्टॉक्स आप रस्टॉक्स वनियम पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले लें इससे आपकी यहाँ समस्या पूरी तरह खत्म हो जाएगी आपकी आखों का आने वाला पानी भी रुख जाएगा निकलने वाला और आपकी आख की सूजन भी खत्म हो जाएगी एक और दवासाथियों जो बहुत कारगर है बीफलराइटिस में उस इस्तिती में जब आपकी आखों में चुबन और जलन हो रही हो तो उस इस्तिती में आपकी आख की पलक की सूजन और जलन और चुबन को खत्म करने की बहुत अच्छी दवा है एपिस्मेलिफिका आप एपिस्मेल 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले सकते हैं जब आपकी आख में सूजी हुई हो उसमें जलन हो रही हो उसमें चुबन हो रही हो एपिस्ट के मरीज को नॉर्मली प्यास बहुत कम लगती है आप एस दूआ को लेके अपनी आख की पलक की सूजन को कम या खत्म कर सकते हैं एक सिम्टम किसी किसी में आखों की पलकों की सूजन के विशाओ में आ सकता है कि आपकी आख पे बहुत ऐलर्दीों बहुत मोटी सक्ट पपर बढ़ जाती हो और आपके सर में भी ऐसी अलर्जी हो और आपके पप्री पर जाती हो तो अगर यह इस्टिती हो आपकी तो इस्टिती को ठीक करने की हुमियों पैती हैं बहुत कारगर दवा मिजेरियम है आप मिजेरियम 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले सकते हैं यहां दवा आपको ठीक करेगी आपको स्वास्त रखेगी और आपको यहां एलर्जी भी पूरी तरह खत्म कर देगी एक इस्टिती साथियों आपके सामने आ सकती है कि आपकी आइलेट्स में सूजन आ गई और उससे पस्फार्मेशन हुआ और क्रस्ट बन गई पपड़ी ऐसी बन गई और आपकी आँख चिपक गई अगर यहाई स्थिती है कि आपकी आप में क्रस्ट बन रही है पपड़ी बन रही है और उससे आपकी आप चिपक रही है और आपकी पलकों पे सूजन है तो उसे स्थिती को ठीक करने की होमियोपैथी वे बहुत कारगर दबा है ग्रिफाइटिस आप ग्रिफाइटिस 30 दो, दोबून दिर में तीन बार ले ले इससे आपके आपकों में जो पपड़ी पड़ रही, क्रस्ट बन रही ओ भी बनना कटम हो जाएगी और आपकी सूजन भी खतम हो जाएगी क्रिफाइटिस का पेशेंट साथियों आम तोर पे कपजियत भी उसके रहती भाग कॉंस्टिपेटेड होता है और महिलाएं साथियों थोड़ी इस समसा की फियर फैट और फ्लैबी होती है जिनके यहाँ दिकत होती है एक सिम्टम आता है साथियों जब अगर आपके आईलिड में स्वेलिंग है और साथ में आपको धूप से चमक बहुत लगती है तो अगर यहाँ symptom आप में है और आपके आखों में सूजन है तो आपके आइलिट्स की पल को, आइलिट्स को सूजन को खतम करने की और फोटोफोबिया याँनि आखों को चमक को खतम करने की बहुत कार्गर दवाय हो में पिथी में आरजेंटम नाइटिकम, आप आरजेंटम नाइटिकम 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले सकते हैं, क्या दवा आपके आपकों की पलकों की सूजन को भी खत्म करेगी, और आपका यह जो फोटोफोबिया धूप में चमक की आदत है, आपकों में चमक लगने की आदत है, उसको भी खत्म करेगी, एक इस्थिति आती है साथियों कि आपके बहुत हाट ट्यूमर हो गया हो, मतलब पलक सूजी हो, पलक सूजने के बाद पस पड़ा और गाठे पड़ गई हो, और वह हमेशा सूजन आपके बनी रहती हो, तो अगर यहाँ इस्थिति है कि आपके प्रटेंट यूमर हो गया हो, सक्त गहाँ सिस्थ हो गई हो, आप में और आपके आपके सूजी रहती हो, तो उस्थिति को ठीक करने की हो, में पैती में बहुत कारगर दबाए स्टैफिस सैग्रिया, आप इस्टैफिस सैग्रिया 30 पावर में 2-2 बून दिर में 3 बार ले सक प्रटेंट यूमर हो, तो अगर आपके आइलेड में सूजन है, आपके आइस ड्राइ हैं, सूखी हो ही है, और आखों में खुजली होती है, तो उस्थिति को ठीक करने की हो, में बहुत कारगर दबाए स्टैफिस सैग्रिया 30 पावर में 5-5 मिट के फासले पर विक्ली ले यहाँ जो प्रेट्रोलियम रेक्टिफेंस इसका पूरा नाम है, यहाँ दबा आपके आखों की ड्राइनेस को भी खतम करेगी और आपके पलकों की सूजन को भी खतम करेगी, एक साथियों स्थिति आ सकती है आपके आइलेड्स की स्वेलिंग के केस में, कि आपके रहती हो, आपको साथ में एकने की हमेशा सिकायट रहती हो और आपके स्टाइल यानि कंजिया आपके आखों से निकलती रहती हो, अगर यह स्थिति आप में है कि आपके कंजिया बार बार आती हो और आपके आइलेड्स स्वेल रहती हो, तो उसी स्थिति को ठीक करने की होम पेटियम बहुत कारगर दबा है पल्सेटिला नाइग्रा आप पल्सेटिला 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यहां दबा आपके आँक की सुजन को भी खतम करेगी और आपके जो यह लगातार जो है बनी वी करामिक कंडिशन है इसको भी खतम करेगी पल्सेटिला के मरीश को आम तोर पे प्यास बहुत कम लगती है अगर आपने यह सिम्टम है तो पल्सेटिला आखों के पल्कों की सुजन के विशय में आपकी ट्रग अप्टा चॉइस हो सकती है एक इस्टिति किसी के सामने आ सकती है कि उस व्यक्ति की आखें बहुत सूख आये आपको आखों में तो इस इस्टिति में आपकी जो दवा मदद कर सकती है उस दर्ध को रोकने में सूजन और लाली को बैठाने में वहाँ है बैलेडोना आप बेलेडोना दो सव पावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यह दवा आपकी आखों की सूजन को भी खतम करेगी आखों की लाली को भी खतम करेगी और आपकी आखों में दर्द को भी खतम करने में सक्षम है एक सिती साथियों आती है कि आपकी आईलिट्स बहुत वक्त से सूजी हुई हूँ और वहाँ क्रॉनिक तोर पे आप सूजी रहती हूँ और धीरे धीरे वक्त के साथ आपका एक एक आईलेस चोड़ गया हूँ तो आँख पर कोई आईलिट्स पर बाल ही ना बचा हो तो अगर यहाँ सिती किसी में हो आप में तो उसी सिती को दूर करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा है एलूमिना आप एलूमिना दो स्वावर में दो दो बून दिन में तीन बाल ले सकते हैं यहाँ दब आपकी आई की swelling को भी खतम कर देगी आई lashes की और जो यह chronic आपके ते जिनों से यह case चला रहा है इसको भी खतम कर देगी एक स्थिति आती है साथियों की आपकी eyelids सूजी हुई हो आखों की पलकें बहुत सूजी हुई आख में पपड़ी पड़ रही हो और पलकें आपकी जड़ रही हो आई lashes आपकी जड़ रही हो तो अगर यहाँ दीन symptom आप में हैं तो आपका drug of the choice आपकी आखों की सूजन को खतम करने की आपके पलकें जड़ने से रोकने की और लाली को खतम करने की वहाँ है सलफर आप सलफर वन एम की तीन खुराग पच-पच मिनट के फासले पर वीकली ले सकते हैं यहाँ दवा आपकी इस समझ से आखों खतम करेगी आपको लाब देगी और आपके आखों में सुजन आने के बाद मवाद बनने लगा हो और वहाँ आपको परिशान कर रहा हो तो अगर मवाद नहीं सुखेगा जो जब तक आपकी आईलिट की सुजन नहीं सुख सकती तो उसे सिती को ठीक करने की उस पस को सुखाने की और आपके आईलिट की सुजन को खतम करने की बह हो रहा है आपके eyelids पर eyelashes के आसपास उसको भी खतम करके आपको आराम देगी एक साथी ओब बहुत common symptom आता है जब आपके eyelids swell कर जाती है वहाई syphilis बहुत लोगों को eyes के आसपास syphilis हो जाती है और उसके बाद उनकी eyes swell कर जाती है तो अगर आप में यहाई इस्थिती है कि आपके eyelids swell कर जाती है और आपको सिफिलिस की history present या past रही है तो उस्थिती को ठीक करने की सिफिलिस की और आपके eyelids की सुजन को खतम करने की बहुत अच्छी दवा है Reporter eens score अब मर कौर 30 पाफ में दो दो पूँन दिन में तीन बाल ले सकते हैं यह दवाँ आपके आपकी आपकों की सुजन को भी खतम कर देगी और आपको बहुत सूजन हो गई और लाली आगई और आखों से बहुत पानी टियर्स आ रहा हो तो उसे सिती को निपटने की हो में पैठी बहुत कारगर दवा है Mercurius Solibrius Mercurius Sol 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार आप ले सकते हैं उसे सिती में जब आपकी आँख की पलकों में सूजन हो आँख से वाट्री डिश्चार्ज हो रहा हो और आखें बहुत लाल हो यहाँ दवा आपकी मदद करेगी एक साथियों और बहुत अच्छी दवा है आपकी आईलिट्स को सूजन को खतम करने की यानि बलेफराइटिस को खतम करने की जब साथ में आपके फोटोफोबिया और क्रेटाइटिस हो बहुत कारगर दवा आए हों योपेथी में और दवा का नाम है क्राइसोफैरिकम एसिड अगर आपके क्रेटाइटिस है और बलेफराइटिस है और साथ में फोटोफोबिया है तो आप यहाँ दवा ले सकते हैं यहाँ दवा आपके इंतीनों सिम्टम को खतम करके आपकी इस्थिति आती है साथियों, आपकी आखों की पलकों पे सूजन हो और आखें आपस में चिपक जाती हो और आखों में रेत ऐसी गड़न होती हो, सैंड ऐसी गड़नत होती हो, तो अगर यहाँ दिक्कत आप में है, तो इसको ठीक करने की विदवा रेत सही बनी है उपने उप आपकी आखें पलकें आपस में चिपकती हो, तो सैलिस यह आपकी टगव दो चॉइस है, यहाँ दवा लेने पर आपको लाप मिल सकता है, यह साथियों कुछ दवाएं थी आपके बलिफराइटिस की, आखों के पलकों की सूजन की, मैं आपसे फिर कहूंगा, कोई भी दव हो, तो आप हमें वाट्साइब कर सकते हैं, यूट्यूब नोटिफिशन पैनल पर लिख सकते हैं, आपसे निवेदन है साथियों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक करिएगा, और उससे जबूरी इसको शेयर कीजेगा, अपने चैनल को सब्स टो बिबूब लिएगे, तो नो simulate Almost One at Mum, यूटब पैनल ब़ेधन हैं, यूटरी, क अच्छा द सकते हैं, यूटरी, और पीडियों, अदोरी, के शच्छा मुटबetr वीडियों, यूबरी, वीडियों, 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 वीजिबूरी, कि मुटरी, कर सकते हैं, और ख बाल कर दो प्राइब प्राइब कर दो प्राइब है झाल